आप सबी दोस्तों का आमाजिन क्लास में स्वागत है आज मैं स्वां का अक्लास टू लेका रहा हूँ जिसमें हम सौं के क्लास वान को डिसकस कर चुके थे जिसमें मैं 20 इमपोर्टन क्वेस्टन को डिसकस किये थे आज भी 21 से 40 question discuss करेंगे 20 question हर class मिलाऊंगा और मैं जो series चला रहा हूँ 1000 MCQ mechanical engineering के लिए यह बहुत ही important है जो इस exam में mechanical engineering से related question पुछ जाते हैं मैं सब कुछ सब question जो लाता हूँ बहुत ही important question लाता है ताकि जिससे सभी concept आपको clear हो जाए और मैं सबी question को अच्छे से discuss करता हूँ यह नहीं कि आपको question बता दिया answer टिक करके नहीं करके लिका हो इसा नहीं मैं पूरे question को अच्छे से discuss करूँगा extra knowledge भी बता हूँगा तो अगर आप channel पे नहीं है तो channel को subscribe कर दे साथी bell icon प्रेस कर दे ताकि मैं जो भी नया video upload करूँ आप तक notification पहुँचे और अगर आप अभी तक telegram channel से नहीं जूड़े हैं तो telegram channel या group से जूड़ सकते हैं ठीक है यह बहुत ही important है सभी exam के लिए जिसमें technical और अगर आप अभी तक telegram channel से नहीं जूड़े हैं description box में पीडियओ डूब्ड दूँ वहाँ से पीडियओ आप डाउनलोड करें तो मैं description box में पीडियओ का link दे दूँगा वहाँ से आप पीडियओ डॉनलोड कर सकते था कि बाद में अगर प्रक्टिस करना गए तो आप आम से फिर से दुवारा प्रक्टिस कर सकते हैं आपको लिखने का जोरत नहीं आप सिर्फ पेन को पी लेके बेटिए और सोलिशन जो बता रहे उसको समझे और उसको सौन किजी पिए को लिखने का कोई जोरत नहीं मैं को आज क्योंनमोर 21 से 40 तक हम डिसकत करेंगे तो इस ट्रेंड इस डिफाइंड एज दरे सिव आ विक स्ट्रेंड क्या होता है इस ट्रेंड पाता है विल्द भाइंड होता है छीनग लेंथ छेंग टेल्टा एल बाई औरिजिनल लेंद यानि कि चेंज इन लेंद बाए औरिजिनल लेंद आपका इस्टेंड होता यानि कि option B जो होगा आपका right answer होगा change in length to the original length option B आपका right answer हो जाए चलिए question number 22 what will be the thermal stress developed in a rod having a diameter of 4 cm and length of 2 meter it experiences heating from temperature 50 degree centigrade to 200 degree centigrade the coefficient of thermal expansion alpha आपको find करना कि thermal stress क्या होता है तो thermal stress का formula होता है sigma T equal to alpha T और E alpha क्या है alpha आपका coefficient of thermal expansion T होता change in temperature temperature कितना change हो रहा है और यह जो होता है young's modulus तो यहापर alpha का जो value दिया हो है alpha का विलाप simple इसको put करना है 10 into 10 to the power minus 6 temperature difference हो जाएगा यानि कि 200 minus temperature difference कितना हो जाएगा 200 minus 50 और E जो दिया young's modulus तो into 250 और giga pascal में दिया है तो इसको mega pascal में convert कर लेंगे और 10 to the power 3 से multiply जाता है बना 1 giga pascal equal to 10 to the power 3 mega pascal ठीक है तो इसको solve करेंगे इसको solve किजेगा तो देखिए इसको solve जैसे करेंगे तो पूरा का आप solve कर लिजेगा solve करने के बाद आपका 375 आएगा 375 mega pascal तो option D आपका right answer इसी तरह आपको solve करना है चलिए next question question number 23 a rod with a length of 100 cm and diameter of 4 cm undergoes an axial pool of 50 kN what is the stress in the newton per mm square तो हमाल लिजे कोई rod है ठीक है कोई rod है ठीक है और जिसका length और इसका diameter दिया हुआ है 4 cm ठीक है तो हम axial pool लगा रहे है axial pool मतलब क्या देखिए axial pool मतलब क्या होता है क्या axial pool मतलब क्या है चोद क्या हो रहे है इसमेए axial pool लगा रहे है अब पूसो था like तो pool लगा रहे है मैंने घीच रहे हुर तो घीच रहे है तो क्या हुआ है जब किसी चीच को घीच रहे है हम अनो कोईै look p l लगा रहे तो इसको हम घीच रहें तो घीच रहें तो क्या हुआ जब इसको हम घीचेंगे तो एरिया क्रोस सेक्शनल एरिया लेना पड़ता ठीक है तो लोड क्या आपका लेट 50 किलो निटन है यानि कि 50 इंटू 10 तो दी पाबर 3 divided by cross sectional area तो cross sectional area क्या है इसका diameter दिया है यानि कि pi by 4 d square और d क्या है d यहाँ पर क्या है d diameter दिया आपका 4 cm तो 4 का square ठीक है अगर इसको solve किजिएगा इसको solve करने के बाद जो stress आएगा stress का value 39.9 कुछ आएगा तो 39.789 आएगा इसको आप्रोक्सिमेटली 40 मार लेते यानि कि option d आपका right answer हो जाएगा चलिए next question question number 24 choose the incorrect condition for thermal stress in a body तो thermal stress में कौन कौन सा condition satisfy करता है तो आपको पता होना चीए कि thermal stress जो होता है alpha t और e relation होता है इसको बोलते है coefficient of thermal इसको बोलते है coefficient of thermal expansion इसको temperature rise और इसको बोलते है यंग्स modulus तो देखिए it is a function of coefficient of thermal expansion यह तो सही है ठीक है it is a function of temperature coefficient of temperature ठीक है और function of rise of temperature इसको इसको पर इसको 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 नहीं करता है तो इसको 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 पूछा इनकरेक्ट यानिकि option d आपका right answer हो जागा इस तरह question जब पूछेगा तापको ध्यान देना है कि incorrect पूछा कि correct पूछा अगर मार्लेजी इनकरेक्ट दिया और पढ़ लिए पहले option देकर टिक करके निकल गई बाद में जब exam देकर आ रहे हैं तो पताश्य आपको question को सही से पढ़ना इनकरेक्ट करेक्ट इस सब बहुत अच्छे से देखना है not or not नहीं दिया उसको आपको द्यान से देखना है ठीक objective में I still bar of dimension 10 mm 1 mm and 1 mm is free to expand is heated from 15 degree centigrade to 25 degree centigrade what is the stress cell will develop ता आपको देखिए इसमें आपको बहलू से जो भी बहलू दिया है निवरिकल बहलू दिया से कोई लेना देना नहीं देखिए इस्ट्रेस तभी develop होता है जब कोई body रेजिस्ट करेगा इसे मार लेजे रोड है अब इस रोड को अगर इस तरह राखेंगे तभी तो stress डेवलप होगा इस पर इसको कोई रोकेगा नहीं तब तक stress उस पर develop नहीं होगा अगर मार लेजे कोई फिली रोड को छोड़ दीग इस पर stress develops होगा इतों expand होते जाएगा इसको कोई रोकएगा निए stress कहां से पैदा होगा ठीक है आप किसी चीज को मारें अगरेंगे इससे मार लें इसे खली जगाम मारें जोस्कोफ लगाये है wreckage तम दिवाल को मारेंगे तो दिवाल आपको stress लगाएगा तो उसी हिसाब से जब तक कोई रोकने वाल अची जब तक कोई resisting body नहीं होगा तब तक उस पर कोई stress डेपलोप नहीं होगा यानि कि option B आपका right answer हो जाएगा चलिए question no.26 what will be change in length of steel bar or having a square cross section of dimension 40 mm and 40 mm what is subjected to axial compressive load of 250 kN if the length of bar is 4 meter and modulus of elasticity E equal to 250 GPa तिसमें आपको क्या फाइन करना है change in length तो जब भी axial compressive load नहीं होगा तो छीक है इस तरह कर जा रहा है तो इस पर हमको deflection निकालना है तो deflection जो निकालना है axial load के कराण p by l by e hoता है pl by a e hoता है ठीक है तो a निकालना है तो del निकालना है तो del निकालना है ह alien CT by 0 तो फिप्टी किलो यानि कि 10 to the power 3 कर देंगे ठीक है और उसके बाद L लेंद कितना लेंद तो लेंद आपका 4 मिटर दिया है तो इसको mm में कर लेते हैं ठीक है उसके बाद क्या करना है उसके बाद आपको ए एरिया एरिया लेना है तो एरिया 40 इंटू 40 ठीक है उसके बाद लेना 250 इंटू 10 to the power 3 इसलिए रहें कि इसको मेगा पास्कल में रखना है अगर मेगा पास्कल में सिंपल ही देता तो 10 to the power 3 to apply नहीं करते अब इसको सौल करें movimento 10 इधर भी mm था इसलिए उसलिए मिल दिए हैăm पूरा तो आपका 2.5 आएगा 2.5 2.5 mm में आएगा यानि कि option यह आपका राइट अंसर हो जाएगा चलिए नहीं स्कूर्च what is the normal stress on bar of square section cross section with side b on which load p is applied at an angle of 30 degree अब स्कूर सक्षम होगा तो इसी भी स्कूर होगा ना पूरा पूरा स्कूर सक्षम होगा उसका जो side b है ठीक है सब तरफ b है अब इस पर अगर माने ओड़ने मजलेगा इसको देखते हैं एग तो लोड लग रहा तो यह जो P लग रहा है, ठीक है, P जो लग रहा है, वो 30 degree पर लग रहा है, और इजन्टल के साथ, तो यह यह निए P को 30 हो गया, तो हमको इसी लोड को चाहिए न, हमको एही लोड से मतलब है, जब हमको normal stress निकलना है, तो एक जियर लोड जो लग रहा है, उसी यह काल भागा तो normal stress जो होगा stress जो होगा normal stress क्या हो जाएगा normal stress जो होगा load upon applied load applied load upon area cross-section area हो जाएगा तो applied load कितना हो गिए P cost 30 और cross-section area इसका area हो जाएगा यानि कि B square ठीक है तो cost 30 का कितना हो था cost 30 का value होता है root 3 by 2 तो P इधर से था और इधर B स्क्वेर था इधर root 3 by 2 लिख देंगे तो यहां से क्या आ जाएगा root 3 P by 2 B स्क्वेर यान की option 27 का option C आपका right answer हो जाएगा option C चलिए next question the value of principal stress at a point in a plane stress element is sigma x equal to sigma y equal to 500 megapascal calculate the value of normal stress acting at an angle of 45 degree at x axis तो 45 degree पे अंगल लग रहा any question about 28 देखना ठीक है तो इसमें क्या करना है जब भी normal stress की बात करें तो normal stress 45 degree will be क्या होता देखिए तो on a plane of maximum shear stress the normal stress is equal to average of normal stress होता है ठीक है या तो हम इसको बोल सकते हैं कि जो normal stress 45 degree मिलेगा normal stress at 45 degree will be the average of principal stress मतलब दोनों का average निकालना पड़ेगा जो normal stress निकालना है तो normal stress अगर निकालना है तो क्या होता है दोनों का average हो जाता है किस point पे जब principal stress at 45 degree जब 45 दिया रहेगा तो normal stress जोगा वो दोनों का average होता है मने sigma x plus sigma y by 2 हो जागा यानिकि 500 plus 500 divided by 2 यानिकि 500 आपका right answer हो जाएगा option b आपका right answer हो जाएगा और एक चीज़ आपको याद राखना कि जब भी हो on the plane of maximum shear stress जब भी maximum shear stress हो तो normal stress is equal to average normal stress हो जाता है ठीक है on maximum shear stress plane maximum shear stress plane में क्या होता है normal stress जो होता है वो average हो जाता है ठीक है question number 29 ice chill rod length 20 200 mm and final length of 200.2 mm after application of axial tensile load of 20 km what will be the strain developing the rod तो strain करना है तो strain का जो formula होता है आपको पता होना चाहिए कि strange होता है क्या होता है strain होता है changing length by original length होता है तो strain क्या होता है final final length minus original length original length by final original length एई आपका formula होता है original original length ठीक है तो final length कितना है 200.2 और original कितना है 200 divided by 200 यानि कि 0.2 by 200 यानि कि option C आपका right answer हो जाएगा option C आपका right answer हो जाएगा चलिए next question value of normal stress is dash in the plane of maximum shear stress तो जब भी maximum shear stress होता है तो उसमें क्या होता है maximum shear stress में क्या होता है कि आपको इससे पहले पता है कि normal stress on the plane of maximum shear stress क्या होता है average normal stress के परापर हो जता है तो होई condition इसने पूछा है कि इसका मतलब यह नहीं कि normal stress होगा need not be 0 कोई जरूरी नहीं है कि need not be 0 हम नहीं बोल सकते हैं कि 0 होगा लेकिन इह बोल सकते हैं कि अगर maximum shear stress plane में यह तो normal stress होगा average of shear stress होगा ठीक है अब maximum होगा minimum होगा 0 होगा इसके बारे हम नहीं बदा सकते हैं ठीक है तो option D आपका आपका राइट एंसर होजाएगा determine an axial strain in the cylindrical wall at the mean depth when young's modulus and Poisson's ratio of container is 200 GPa and 0.6 respectively the axial and circumferential stress are equal and its value is 20 MPa तो जब भी आपको निकानला पलेगा axial strain तो इस ट्रेंड का formula होता है two dimensional में ठीक है सिग्मा बाइए 1-μ, μ क्या है Poisson's ratio इसमें simply value put कर देना है क्या दिया है 20 MPa और इधर E का value 200 200 GPa दिया है यानि 200 x 10 to the power 3 और 1-μ, μ का value 0.6 अगर इसको solve किज़ेगा पुरा यानि कि 4 x 10 to the power minus 5 आएगा यानि कि option D आपका राइट हो जाएगा Question number 32 The magnitude of normal stresses in x y direction is 100 MPa and 20 MPa respectively बोथ the stresses या R होगा ठीक है R, R tensile in nature determine the radius of more circle तो radius of more circle निकाला होगा तो इसका formula होता है radius of more circle के लिकाला होता है under root sigma x minus sigma y by 2 का whole square plus tau xy का whole square ठीक है या परमुला होता है लेकिन इसमें तो CR stress दिया ही नहीं या तो इसका कोई काम नहीं है नर्मल stress लेना है तो नर्मल stress लेंगे तो दोनों कितना 100 तो 100 minus 20 by 2 का whole square यानिक 80 80 by 2 यानिक 40 40 का square under root करेंगे तो यहां से 40 आपका मेगा पास्कल आ जाएगा यानिकि option B आपका right answer हो जाएगा next question a rod of dimension 20 20 mm is carrying a axial and tensile load of 10 kN if the modulus of elasticity is 250 MPa then strain induced due to load would be तो strain क्या होगा तो आपको पता है एक axial load करेंगे तो इस्ट्रेंग जो होता है PL by AE होता है ठीक है तो निकालना AE deflection होता है डेल sorry deflection होता तो इस्ट्रेंग क्या होता चेंज in length by original length तो यहां से change in a P by AE लिख सकते हैं तहीत हमको निकालना इस्ट्रेंग चेंज in length by original length तो P कितना दिया 110 x 10 to the power 3 किलो में दिया है एरिया कितना दिया है 20 x 20 और E कितना दिया है 250 मेगा पास्कल तो 250 यह लेंगे ठीक है तो यहां से इसको solve करेंगे तो आपका आ जाएगा point 1 आ जाएगा यानि कि option A आपका right answer हो जाएगा चलिए question number 34 determine the change in volume of block of 50 cm width 10 cm height 8 cm undergoes a volumetric extent तो volumetric extent दिया है इसको solve करेंगे तो 0 स 0 cancel हो जाएगा ठीक है अब इसको पुरा solve करेंगे फिर 5 स कटेंगे तो क्या हो जाएगा 5 3 और 5 50 यानि कि डेल्टा भी जो आएगा आपका 24 by 50 something 0.48 का सबसाएगा तो option c आपका right हो जाएगा 34 का option c आपका right हो जाएगा चलिए next question the state the state when tensile or compressive stress is equal in all direction within or external to a body is known as तो देखिए जब आप पढ़ेंगे इसमें stress डाइगराम में देखिए तो यह compressive in nature लग रहा है गर सब equally stress लग रहा है चाए compressive हो यह tensile in nature हो तो इसी को बोलते हैं hydroesthetic stress मतलब same stress लग रहा है चालो तरब से तो उसको बोलेंगा hydroesthetic force stress often B आपका रहा है टेंसल हो जाएगा it is used to describe state of tensile or compressive ठीक है tensile or compressive नेचर को डिसकाइब करता है जो equal होता है in all direction में equal in all direction within or external to the body यातो within a body होगा यात external to the body होगा दो में होगा equally होगा जो भी stress डेवलोप होगा होगा question number 26 देखिए 36 होई the bending moment diagram for simply supported beam with a load at pin-manage pin ठीक है अब simply supported beam है तो क्या करेंगे simply supported beam इस्तर बनाएं आपको solve नहीं करना आपको शिर्फ याद रखना है क्योंकि exam में आपको उत्तुना time नहीं मिलेगा क्या आप इसको बना सकते हैं ठीक है तो अगर यी w रोल लाग रहा तो इधर क्या हो जागा w by 2 इधर भी w by 2 लागेगा तो इसका जो shear force diagram बनाएंगे shear force diagram इस तरह बनेगा आपको ठीक है यी plus हो जागा यी minus हो जागा यी क्या हो जागा w by 2 इधर से भी w by 2 तो bending moment diagram इसका क्या बनेगा तो bending moment diagram आपको इस तरह बनेगा ट्राइंगेल बनेगा और जो इसका value होगा w by 4 हो जाएगा तो इस आपको याद रखना है कि कभी कोई पूचा जाता है कि अगर bending moment diagram इस सिंपली सपोटेड है अगर point लोड है तो इसका shear force कैसे बनेगा diagram तो shear force क्या हो सकता है w by 2 हो सकता है आप पूछ देगा कि bending moment डाइगरा में 100 question बनाना है total 200 question रहेगा दो गंट रहेगा तो तुना time ने रहेगा आपको उसको सोचेंगर बनाए आपको तुरन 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 टिक करना वैसलिए आपको अधिक्दर चीज़े आपको practice करकर करके यादी रखना पड़ेगा ठीक है चलिए next question at the point of the counter fracture counter fracture point क्या होता है कि एसा point देखे इस तरह का होता है इस तरह होता है इस तरह होगा ठीक है इधर plus होगी है इधर minus होगी है इसको बोलेंगे sagging इसको बोलेंगे hogging ठीक है तो यह वाला point है यह वाला point है इसी point को बोलते है point of counter fracture इस point का मतलब क्या होता है point where bending moment change its sign जहाँ पर bending moment sign change कर रहा है और इसी को बोलते हैं point of inflation point of inflation भी बोलते हैं point of inflation भी इसको बोलते हैं इसी point में क्या होता है कि bending moment change its behavior मतलब sign change करता है यानि कि option B आपका right answer हो जाएगा for a simply supported beam having a load at the center the bending moment will be अब देखे इससे पहले भी देखे थे कि bending moment diagram जब बनाए थे हम ठीक है यहीं bending moment diagram था इससे पहले भी बनाए थे तो bending simply supported beam the point load पे था तो पुछाए कि center bending moment will be the moment will be क्या होगा minimum का minimum सपोर्ट minimum सपोर्ट हो रहा है यानि कि option आपका right हो जाएगा क्योंकि option B जो दिया minimum center center में तो maximum maximum support इभी गला था यानि कि option A आपका right answer हो जाएगा चलिए ठीक है ठीक है 39 a simply supported beam carries a family distributed load w per minute length over a whole span the shear force at the center तो आपको shear force निकालना है तो shear force आप कैसे सल करेगे इस तरह करके रहता है इनी family distributed है ठीक है इनी family distributed होगा ठीक होगा डबलू हो रहा है इसका मतलब क्या shear force diagram जो होगा आपका इस तरह करके होगा ठीक है इस तरह यहां पर लग रहा है क्या w लग रहा है load लग रहा है तो shear force diagram अपका इस तरह होगा इस तरह होगा इस पॉइंट से meet point से पर्स करेगा ठीक है तो shear force diagram अपका इस तरह बनेगा और shear force क्या हो जाएगी यहा पर wl by 2 हो जाएगा और यदर भी load जो गा wl by 2 जाएगा आप इसको solve कर सकते हैं लेकिन सौल करना कोई मतलब नहीं बनता है आप सबू viol कर लेंगे आप इसको reaction माल मेंगे और इसको elektron को balance कर देंगे आरे रे कंगरे इक्वल टो WL और इसके बाद किसी पूइंट के मघान लेंगे और इसके बाद इस पूइंट के तो मघाने जिरू हो जा और और यहां पर मैक्सिम होता WL8 होता है किस केस में simply supported beam uniformly distributed होगा तो मैं दो चीके बता दिया simply supported beam uniformly distributed और simply supported beam point load दोनों आपका clear हो गया shear force diagram केसे बनता है bending moment diagram केसे बनता आपको इतना याद राखना है उसके से बाहर आपको कुछ भी याद ने रखना इतना बता रहा हूं बहुत ही sufficient है अगर आप extra knowledge जानना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं लेगिन इसको तो जानना बहुत ज़रोड़ी है कि आप जितना question number of question practice करेंगे उतना आपका concept clear होगा इसमें इस्टेन एनरजी कैसे डेवलब उड़ा तो इसमें देखी एक चीज़ देखी इसमें क्या होगा है कि bending moment जो होता है इस्टेन एनरजी जो होता है ड्यूट्य करन क्या होता है M square L by 2EI होता है ठीक है तो आप माल लिज़े इस पर निकालते है इसके bending moment इसपर निकालते है कोई भी x distance section cut कर लेते है एकस डिस्टेन्स पर cut कर लेते है तो फिर से ले रहे तोasında क्या होगा पी स्क्वेर एक्स है cette deck by 2EI, अब इसको indicate करेंगे, तो पी स्क को ते येज जाएगा, x square x cube x square x cube x cube यानि कि x cube को जाए लखेंगे तो l cube हो जाएगा और यहां से 3 जाएगा 2 3 इसको integrate किया 2 यानि कि 6 e i यानि कि option 2 square l cube by 6 option d आपका right answer हो जाएगा तो उम्मीद करता हूँ कि आपको जो question आज discuss कियें सभी question का concept समझ में आए और अगर concept समझ में आए इस चैनल इस वीडियो को like करें और दोस्तों में share करें साथी bell icon press कर दें ताकि जो भी में वीडियो डालू आप तक पहुँचें और click on the image below the below to watch वीडियो अगर आपको जीके का इस जीके का वीडियो देखना है तिस इस पर आप डायटिक किलिक करके इस वीडियो पर पहुँच सकते हैं और अगर आपको एससी जाई रेजिनिंग प्रिबियस एर का पेपर देखना दिस पे इस इमेज पर किलिकर करके डाइट लिए आप वीडियो पे पहुंच सकते हैं ठैंक यू फॉर वाचिंग इस वीडियो